आज हम बनाएंगे सूजी और बेसन का ऐसा चटपटा नाश्ता जिसे आप पंद्रह दिन तक स्टोर रख सकते हो। जब मन किया तब फ्राई करके खाया। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इसे बनाना। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हम आधी चम्मच धनिया पाउडर लेंगे, थोड़ी सी कसूरी मेथी डालेंगे, आधा चम्मच कच्चा जीरा डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाल लेंगे और टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। अब हमें डालना है एक प्याज बारीक कटा हुआ और एक से दो बारीक कटे हुए हरी मिर्च डालेंगे। अब एक कच्चे आलू को ग्रेट करके डालेंगे। आप यहाँ पे जाओ तो आलू को मिक्सी जार में भी पीस सकते हो, किसी को पता भी नहीं चलेगा कि इसमें आलू डाला हुआ है। और अगर आपको आलू नहीं पसंद तो आप यहाँ पे आलू को स्किप भी कर सकते हो। अब हमें डालना है आधी कटोरी बेसन और जितना बेसन लिया है उतनी हम यहाँ पे डालेंगे सूजी। सूजी और बेसन को हमें बराबर ही लेना है, इनको सूखा ही मिला लेंगे, ऐसे ही पानी बाद में डालेंगे। इन सभी को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी करके इसका एक गोल बना लेंगे। पानी एक साथ नहीं डालना है, ज़रूरत पड़े तो और डाल देंगे। अभी ये गाढ़ा है, थोड़ा पानी और डालेंगे। इस गोल को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पूरी एक गिलास पानी का यूज़ किया है। गोल अगर पतला होगा तो चलेगा, पर गाढ़ा नहीं रखना है। ये बहुत आसान recipe है। ये गोल हमारा बनके रेडी है। इसे हम करेंगे कुक। इसे पकाने के लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई को गरम किया है, उसमें एक चम्मच तेल डाल देंगे और जैसे ही हमारा तेल गरम हो उसमें ये बना हुआ गोल डाल देंगे। गोल डालने के बाद इसे हम लगातार चलाएंगे क्योंकि इनके अंदर गुठली पड़ जाएगी। सूजी को पानी के अंदर डालते ही सूजी फूल जाती है और जैसे ही हमारा गोल गरम होगा ये थिक होने लगेगा। तो फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं इसकी थिकनेस ये गाढ़ी होने लगी है। इसे हम तीन से चार मिनट ऐसे ही लगातार पकाएंगे ताकि इसका कच्चापन है वो दूर हो जाए। बस इसी प्रोसेस में हम इसे लगातार चलाते रहेंगे। सूजी बेसन हमारा अच्छे से पक चुका है, ये गाढ़ा हो गया है। अब यहाँ पे हम करेंगे गैस को बंद और इस गोल को ठंडा होने के लिए हम एक थाली में निकाल लेंगे और इसे पाँच से दस मिनट ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। दस मिनट बाद हम यहाँ पे देखते हैं कि ये गोल हमारा अच्छे से सेट हो चुका है, यानी कि ठंडा हो चुका है ये। अब यहाँ पे आप आपके मन चाहे पीस भी निकाल सकते हो, जो आपको शेप पसंद आए वो काट ले। तो फ्रेंड्स, ये recipe बनाने में बहुत ही इजी है और खाने में तो बहुत ही टेस्टी है, खाने में मज़ा ही आ जाएगा। ये recipe अगर आप आपके घर में बनाओगे तो सभी को बहुत ही पसंद आएगी। सारे पीस को मैंने कट कर लिया है, अब ये आसानी से निकल भी आएंगे। सारे पीस निकालने के बाद अब चलते हैं मैंने फ्राई करने के प्रोसेस में।
तेल को मैंने पहले से गर्म होने के लिए रख दिया था। जैसे ही तेल गर्म हो एक एक करके पीस डाल देंगे। और गैस की फ्लेम को हम यहाँ पे हाई रखेंगे, क्योंकि बेसन और सूजी हमारा पहले से पका हुआ है, इसीलिए हम इन्हें हाई फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन कलर आने तक अच्छे से सेक लेंगे। आप यहाँ पे चाहो तो डीप फ्राई की जगह शैलो फ्राई भी कर सकते हो, लेकिन डीप फ्राई करने से ये बहुत ही क्रिस्पी बनते हैं। इनके पीस करने के बाद आप इन्हें पंद्रह दिन तक फ्रिज में स्टोर भी रख सकते हो और जब मन किया तब फ्राई करके खाया। तो फ्रेंड्स, इन्हें फ्राई करने में सिर्फ दो से तीन मिनट का टाइम ही लगेगा। इन्हें हमें ज़्यादा पकाने की ज़रूरत नहीं है, ये बन के रेडी है। इन्हें हम एक थाली में निकाल लेंगे। ये हमारा बेसन सूजी का बहुत ही चटपटा नाश्ता बन के तैयार है। इसे आप हरी चटनी या टमाटर सॉस के साथ खाइए और टी टाइम के लिए एकदम परफेक्ट recipe है ये। ये ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट बनता है। बहुत ही मज़ेदार और आसान recipe है ये। एक बार ज़रूर से ट्राई करना इस recipe को। और अगर आपको मेरी आज की recipe अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नई recipe के साथ। Thank you for watching.